बारत और इंग्लिंड की सीरीज जारी है इस बीच अब विराच कोली पर सवाल खड़े हो गए हैं सवाल है कि क्या इंग्लिंड के खिलाफ पांचवे T20 मैच के लिए विराच कोली फिट नहीं है भारत और इंग्लेंड के बीच 5 T20 मैचों की सीरीज में दोनों टीमें 2-2 से बराबरी पर है दिराच कोले की अगवाई में टीम इंडिया ने 4 T20 मैच जीत कर सीरीज में बराबरी कर ली भारत ने इंग्लेंड को जीत के लिए 145 रनों का लक्ष दिया जवाब में इंग्लेंड की टीम निर्धारित ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 177 रन ही बना सकी और भारत ने 8 रनों के अंतर से मुकाबला अपने नाम कर लिया अब दोनों टीमों की नज़र पाँचवे और निर्नाइक मैच में जीत हासिल करने पर है लेकिन पाँचवे मैच से पहले ही भारती कप्तान विराच कोली के फिटनेस पर सवाल उठने लगे है दरसल चौते मैच के दोरान कोली कुछ समय के लिए मैदान से बाहर गए थे जिसके बाद ये सवाल उठे कि क्या निर्नाइक मैच के लिए कोली पूरी तरह से फिट है हालांकि कोली ने संकेद दिये थे कि वे फिट होंगे और आखरी मैच में टीम की कप्तान ने करेंगे कोहली ने कहता कि चौते मैच में फिल्डिंग के दोरान वे गेंद के लिए भागे उन्होंने डाइव लगाई और फैंक दिया लेकिन वे सही पोजिशन में नहीं थे इसलिए वे मैदान से बाहर गए उन्होंने कहा कि इससे पहले में इनर रिंग में फिल्डिंग कर रहा था तापमान गिरने से शरीर सक्त हो जाता है इसलिए इस जटकी को चोट नहीं बनाना चाहता कोहली ने कहा कि ये ज्यादा गंबीर नहीं है मुझे शरीवार के दिन तक ठीक होना होगा क्योंकि मैच शाम को है अब फैंस की नजरे आने वाले मैच पर टिक गई है और विराज कोली के स्वस्थ होने की उमीद में है ब्यूरो रिपोर्ट डीपी के निउस